Hello friends, Annapurna kitchen video में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं ओट्स। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होता है। आप बच्चे से लेके बड़े तक सभी लोग खाइए और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है फ्राई पैन और इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। आप अपने बच्चों को दीजिए, ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो चलिए यहाँ पे घी हमारा जब गर्म हो जाएगा ना, तब हम इसमें ऐड करेंगे जीरा। बिल्कुल मसाला हल्का हल्का यूज़ करिएगा, क्योंकि अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें मिर्च बिल्कुल हल्का सा डालिएगा, यानी थोड़ा सा ही, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं जीरा हमारा ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। एक मीडियम साइज़ का प्याज आप इसको कट कर लीजिए और साथ ही इसमें छोटी सी मैंने हरी मिर्च को ऐड किया हुआ है। तो इसको ब्राउन होने देंगे। तो चलिए इसको फटाफट से जब तक ये ब्राउन हो रहा है तब तक आप मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि मेरी ये सिंपल सी रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा है। साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए बातें करते करते ये ब्राउन होना शुरू हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप अपने मनपसंद के वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं। इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, साथ ही ये देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो चलिए यहाँ पे हमारा ब्राउन हो चुका है प्याज। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सब्जियाँ। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले ऐड करूँगी मैं एक मीडियम साइज़ का टमाटर। इस तरीके से मैंने कट कर लिया है और इनको अच्छे से मिलाएंगे। उससे पहले आप इनके ऊपर हल्का सा नमक ऐड कर दें। इससे क्या होगा, जो हमारा टमाटर होगा बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक को ऐड कर लिया है। ओट्स ना हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप इसे नाश्ते के रूप में सुबह डेली लीजिए। टमाटर को इस तरीके से चलाते हुए हल्का हल्का पका लेंगे। जब ये हमारा टमाटर पक जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे हरा मटर। तो चलिए इसमें थोड़ा सा हरा मटर यूज़ कर लेते हैं। आप अपने मनपसंद के वेजिटेबल्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने हरा मटर ऐड किया है, इसे देखने में भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो चलिए इनको भी हल्का हल्का पका लेते हैं। थोड़ी देर इनको चला लेंगे, फिर उसके बाद हम इन्हें एक मिनट के लिए ढक के रख देंगे। इससे क्या होगा, जो हमारे सब्जियां हैं वो हल्का सा मतलब पक जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, इसको मैं इस तरीके से मिला ली हूँ। अब एक मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो चलिए इसको ढक देते हैं और इसको एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने चेक कर लिया है, सब्जियाँ हमारा लगभग लगभग पक चुका है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इनको अच्छे से मिलाएंगे।
आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा मसाला भी ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पे मैगी मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो फिर आप मसाला बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने हल्दी को अच्छे से मिला लिया है और अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। तो यहाँ मैं, यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी, एक गिलास पानी ले लिया है और इस तरीके से करेंगे ऐड। जब हम यहाँ पे पानी ऐड कर लेंगे तब इसको उबलने के लिए एक से दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं ये उबल चुका है अच्छे से। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप ओट्स। आप थोड़ा सा ही कम एक कप ओट्स ले लीजिए और इसको इसमें ऐड कर लीजिए। अब इनको अच्छे से मिक्स करके और दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। इतना जल्दी पक के हमारा रेडी होगा ओट्स की खिचड़ी, खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी लगेगा। तो चलिए इसको ढक देते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ढक दी हूँ। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। और एक बार फिर कहती हूँ कि बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे देखिए हमारा दो से तीन मिनट के बाद बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी ओट्स की खिचड़ी बनके हो चुकी है रेडी। आप इसे ज़रूर छोटे हों या बड़े हों या बुज़ुर्ग हों, कोई भी खा सकता है। ये बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी होता है। आप इसे ज़रूर बनाया करिए, ये बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए यहाँ पे हमारा ओट्स की खिचड़ी बनके हो गया है बिल्कुल रेडी। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे धनिया के पत्ते। उससे टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है और साथ ही देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो चलिए हमारा ये हो चुका है रेडी। अब हम आप लोगों को दिखाते हैं धनिया को ऐड करके कि हमारा ओट्स दिखता कैसा है। आप इसी टाइम पे फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिएगा, नहीं तो ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो चलिए फटाफट से धनिया को ऐड करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कि बहुत ही अच्छा लग रहा है ना देखने में। तो आप भी इस तरीके से ओट्स की खिचड़ी बना के रेडी कर सकते हैं। आप यहाँ पे मसाला भी यूज़ कर सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए अब इसको सर्व करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पे लिया है मैंने छोटा सा कांच की कटोरी। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा ओट्स की खिचड़ी। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा है देखने में।
तो ओट्स की खिचड़ी है बिल्कुल रेडी, यमी यमी सा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि मेरी ये सिंपल सी रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा है और इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। तो हमारा ओट्स की खिचड़ी बनके हो गया है रेडी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप मेरी इस रेसिपी को ट्राई करिए, साथ ही साथ एंजॉय करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा है। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।